लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें इस शेहर में जो कुछ भी हो रहा है आप सब को उसकी रिपोर्ट मिल चुकी है आपको ये भी मालुम होगा के ये गैंग वार सूरज पर साथ सिंग और लाला यानि के मदला अल्हातरा के दरमयान कई सानों से चलिया रही है हमने बार बार खोशिश की के ये रोज रोज की मारा मारी बंथ हो जाए इन दोनों को बुला कर डराया धंकाया समझाया मगर कोई असर नहीं हुआ लाला और सूरज सिंग की नफरत की तीवार हमारी कोशिशों से कहीं ज्यादा उची निकली लेकि इस शेहर के जो हालात हैं पबलिक जो कह रही है प्रेस वाले जो लिख रहे हैं इन सब को देखते वे ये जरूरी हो गया है कि हम जल्द जल्द इस प्राप्लम का शलिशन निकालें इसलिए आप लोगों को यहां बुलाया गया है क्योंकि आप सब लोग इस डिपार्टमेंट के बेहतरीन दिमाग हैं पर यह आप शीजिए रिक्वेस्ट है इस शेहर को और पुलीस की इज़रत को बचाने के लिए आप कोई ऐसी तरकीब सोचे हैं जिससे ये दोनों कुंडे आपस में लड़ना छोड़ते और शेहर वाले शांकी से रह सकें अली सिजेशिंट हलो यह सार जी हां यह सार उसी सिल्सले में मिटिन चल रही है जी लेकिन सार ओके ओके सार अपने मनस्टर साहब हमारी मदद के लिए कोई खास आप में पिछ रहे है मैं कमें सार कमें टैंक यू सारी ढ़ 몹ल ए था करुछ ड्ले ऐ हुछ एट्कृन杰ट था बह्मटर कामदेー सिंग प्री कर्मिन पृम्चालज रगिवद अछंद प्रीत अच मेर्माज पृम्चालोजी यू स adapter Patreon मेरे, मिनिसटर साहब का कहना है कि तुम हमारी मदद कर सकते हो कामदेव सिंग pict लोग मुझे केड़ी कहते हैं सर केड़ी सर केड़ी सर केड़ी तुम हमारी क्या मदद कर सकते हो सर मैं कुछ कहने से पहले सूरज परशाद सिंग और मदनलाल मलोतरा के बारे में कुछ जाना चाहूँगा उनके कोई फाइल बगार आप टॉप सीक्रेट इदर गई आओ प्रॉप सीक्रेट झार जा हूँजए शुज टुझ व्हाँ उनके की प्रॉप खजड़ कहते ही खव प्रॉप भॉप गॉप यह है कौन वो दो लगता है साला इसे मिनिस्टर ने बेज़ा है यह क्या कर सकता है सर लाला और सूरज को रोकने की तर्कीब तो पहले से इन फाइलों में मौझूद है बहुत आसानी से इन दो दुश्मनों को दोस्त बना जा सकता है सूरज सिंग का एक जवान बेटा है राहुल और लाला की एक जवान और खूबसुरत बेटी है प्रिया भोले भाले सुन्दर बच्चे अब अगर यह दोनों बच्चे वो करने लगें जो सब लोग जवानी में करते हैं तो प्राबलम खतम जवाने में सब लोग क्या करते हैं लव प्रेम बापों की नफरत का जवाब है बच्चों की महबब ये दोनों प्रेम करने लगें तो लाला और सूरज को दोस्ती करनी पड़ेगी और जैसे दोस्ती हुई दड़ाई छंगडा लूट मार पारा मारी खुद बखुद बन न अब सोचना ये है कि आग और तेल को एक दूसरी के पास लायर कैसे जाए सोचने देजिए तुम्हारे प्यार में दिल बेकरार कप से है अब आ भी जाओ मुझे इंतजार कप से है ये खादिम काम देव सिंग उर्फ केड़ी आपको बढ़ाई देना चाहता है कि लोगों की राय में आपको शहर का सबसे स्मार्ट और इंटेलिजन्ट लड़का चुना गया है मैडम इस शायर के लाखों लोगों का विचार है कि आप से ज्यादा सुन्दर लड़की उन्होंने इस जनम में देखी नहीं और फिछला जनम किसी को याद ही नहीं है इस पोल में जीतने वाले जोड़े को याटेरवेज एक ऐसी जगा ले जाएगा जिसके बारे में कहा जाता है कि अगर आप प्रेम करते हैं तो यही आईए और अगर प्रेम करना चाहते हैं तो भी यही आईए अगर घज तो लुही आईए ऩर उस से घाटत prophecies इलिए तो इलिए उस्कों पेर सुछ इलिए उन में यही जुट वर तो यॉनिए और प्रेम कि अनवे पना इस प्री आप ये मान अगर चाहते धीा? करें पूर्चर, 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 पर जया है करें, आया है करें, पूर्चर, प्रफ़ मैं अगर प्यार करूँगी किसी से मैं अगर प्यार करूँगी किसी से इच विल भी असल से forever and ever and ever मैं भी अगर प्यार करूँगी किसी को इच विल भी असल से forever and ever and ever मैं अगर प्यार करूँगी किसी से तो होगा असल से forever and ever and ever मुझे को तो जूटा लगता है पल दो पल का प्यार सारी उमर जो चाहेगा वो होगा मेरा यार मुझे को तो जूटा लगता है पल दो पल का प्यार सारी उमर जो चाहेगा वो होगा मेरा यार दिल बार बार खोता नहीं सबसे तो प्यार होता नहीं मैं भी अगर दिल दूँगा कभी किसी को मैं अगर प्यार कभी किसी से सारी और दिल दूँगा कभी अगर यार दिल दो प्यार कभी किसी से मुम्किन है के कल फूलों में हो ना हो पुशबू लेकिन मेरी नजरों से जाएगी दूर न तू मुम्किन है के कल फूलों में हो ना हो पुशबू लेकिन मेरी नजरों से जाएगी दूर न तू आओ लिखे बोजा सितार भूले जिसे लोएं जहार मैं अगर प्यार करूँगी किसी से मैं भी अगर दिल दूंगा कभी किसी को तो होगा कशम से फॉर एवर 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 तो होगा कशम से फॉर एवर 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 ूहार क्यों से दूंगा एवर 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 हालो मैं तुम्हें धूनने कहा जाओ कोई मंजिल न कोई रस्ता है मेरी बाही तुम्हारी मंजिल है तेर मसाफिर है प्यार रस्ता है वक्त आखों में थम गया जैसे एक पल एक साल लगता है मेरे ख्वाबों की सांस तूटन जाए आपी जाओ के आज तूटन जाए प्रेम कहाने शुरू नहीं कर सकतें लेकिन क्यों नहीं कर सकतें तूटन जाए बहुत ही भायानक गोलियां बारूद खुन खराबा तबाही बर्बादी नहीं नहीं हो सकता है हो सकता है मैं प्रिया के लिए खुन के समुंदर और लाशों के पहार भी बार कर सकता हो तुम ही हम दोनों को पास लाए और तुम ही हमें अलग करना चाते हो क्यों इसलिए कि तुम दोनों की तकदिरें ऐसे आद्मियों के हाथों में हैं जो महबत पर नहीं नफ्रत पर भरोसा करते हैं कौन है वो जालिम लोग तुम दोनों के बाप तुम सूरज परसाद सिंह के बैटे हो और तुम मदलाल मलोतरा की बेटी और वो दोने एक दूसरे की जानी दुष्मन है मैं जानती हूँ मेरे पापा बहुत सिथी है वो हमारे प्यार को कभी स्विकार नहीं करेंगे और मैं भी जानता हूँ, मेरे पिता जी मुझे गौली मार देंगे, लेकिन अपने अपने दुश्मन की बेटी को कभी कबूल नहीं करेंगे अब क्या हो रहा हूँ? मुझे बहुत अफसोस से कहना पड़ रहा है, तुम दोनों की महबत की किताब का टैटल है, जुदाई नहीं, ऐसा नहीं हो सकता प्रिया, तुम, मेरे बच्चो जाओ अपने अपने घरों को लॉट जाओ लेकिन अब यह क्यासे? प्लीज, I'm sorry राहे वफा में हम दीवाने हद से गुजर जाए जान लुटाएं चाहत में वादे पे मर जाए तोड़ेंगे ना अपनी कसम मिलके जुदा होंगे ना हम मैं अगर प्यार करूंगी किसी से तो होगा कसम से फरेवर और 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 यह कर दो कर दो कर दो तुम दोनों के मिलन की एक ही सूरत है तो चल्दी से वह सूरत दिखाये ना पहले बादा करो कि तुम दोनों वही करोगे जो मैं कहूँगा बादा तो दिल थाम के बैठो और देखो केडी की अगली चार कर दो तौर तुम फ्दर तुम बादा तुम तुम मैं जीज बली हूँ, मस्त, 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 मस्त मैं जीज बली हूँ, मस्त, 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 मैं जीज बली मैं दोश, दोश मदः होश हूँ मैं हर वक्त, वक्त मैं चीज बली हूँ मस्त मैं चीज बड़ी हूँ, मस्ट कुछ ना कहो, कुछ भी ना कहो कुछ ना कहो, कुछ भी ना कहो क्या कहना है, क्या सुनना है मुझको पता है, तुमको पता है समय का ये पल थमसा गया है और इस पल में कोई नहीं है बस एक मैं हूँ, बस एक तुम हो कुछ ना कहो, कुछ भी ना कहो आउच धक धक करने लग सैया बैया छोड़ना कच्छी कलिया तोड़ना सैया बैया छोड़ना कच्छी कलिया तोड़ना अर दिल से दिल मिल गया मुझसे कैसी ये हाया हाँ दिल से दिल मिल गया मुझसे कैसी ये हाया अर तु है मेरी दिल रुबा क्या लगती है वहरवा तु है मेरी दिल रुबा क्या लगती है वहरवा धक धक करने लगा, हुमोरा जियरा दरने लगा सुरह सिंग, तो के बाद मुझे पता होना चाहिए था कि तू मुझे फ़साने के लिए फिर कोई जाल बिछाएगा कुटों को पकड़ने के लिए जाल नहीं बिछाए जाते बेवकूफ आदमी उन्हें तो सडकों पर गोली मार दी जाती है, मान से दगाबाज, मकार, दिरिंदर आज मैं तुझे जिन्ना नहीं छुड़ूँगा ठेड़िये, ये क्या कर रहे हैं आप लोग, हिराम कहा तो फूल बरसाने की बाते हो रही थी, अब गोलीयां बरसाना चाहते है जी जी जी, लेडिस का भी ख्याल नहीं है लेडिस की बच्ची, तु इस कमीने के साथ मिलकर, मुझे बसाना जाती थी मैं तेरे तुगड़े तुगड़े कर दूँगा प्रभा देवी, यह क्या हो रहा है बादशा और रानी के खेल में जलील जोकर का अजग उसाया जवाब दे तो मेरा जवाब यह है कि आप दोनों के बच्चों की जिंदगी का सवाल है अगर आप दोनों ने एक दुसरे को गले नहीं लगाया तो वो दोनों मौत को गले लगा लगे यह क्या कह रही है तू पिताजी यह ठीक कह रही है हाँ दैडी यह हमारी जिंदगी का सवाल है जिंदगी में एक पल ऐसा भी आता है जब कोई किसी का बेटा या बेटी नहीं होते सिर्फ जाने वाले होते एक आशिक जो अपनी माशूका की आँखों में खुद को खो देता है और एक माशूक जिसे अपनी आशिक की बाहों में सब कुछ मिल जाता है हम दोनों को भी अपने प्यार के सिवा और कुछ नहीं चाहिए पिताजी ना आपकी मुहपत ना आपकी नफरत ना आपकी दोस्ती ना आपकी दुश्मनी हम जा रहे हैं पिताजी हाँ दारी हम जा रहे हैं एक ऐसी दुनिया में जहां मुहपत के बादलों से रागों की बारिश होती है जहां धर्ती की हरी उंगलियों पर पूलों की महंदी लगती है चलो प्रिया रुक जाओ एक कदम भी आगे बढ़ाया तो गोली मार दूँगा राहूल अभियानाथ नहीं हुआ है लाला कमीने मैं जानता था तू और तेरे बेटे ने मेरी बेटी को बहकाया है घेर लो सालों को ये गोलिया तो हवा में चली है लेकिन अगली दो गोलिया हमारी चातियों पर चलेंगे अगर आप लोग हम दोनों को जिन्दा देखना चाते हैं तो सिर्फ एक ही तरीका है कि आप अपनी पुरानी दुश्मनी भूलकर दोस्ती कर लें ताकि हम और हमारे साथ सारे शहरवाले अमन से जी सके मैं इस सलील से हाथ में लाओं ना ममके और मैं इस नमख अराम से दूस्ती करूँ कभी नहीं अगर ये नहीं हो सकता तो देखे क्या हो सकता है प्रभा जी आप तस तक गिने अगर आप दोनों ने हाथ भी मिलाया तो हम दोनो भगवान से जा मिलेंगे एक डो टीन चार प्रिया प्रिया मेरी बीटी ऐसा मत कर अरे अपने बाप की इज़त का तो ख्याल कर राहूल क्या मैंने तुझे इसी दिन के लिए पाला था कि तु मेरा सर दुश्मन के कदमों में जुका दे साथ राहूल प्लीज आठ हाँ हम तयार है आप तयार है हाँ अब छगड़ा नहीं करेंगे करें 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 शहर में अमनों शांती रखेंगे स्ट्पएड इंप्लस्पल मने इस्ट्पएड इंप्लस्पवल जैसा कि आप जानते हैं, एक जमाने में लाला और सूरच सिंग बहुत अशे दोस्त थे, लेकिन किसी गलत फैमी का शिकार होकर एक दुसे के दुश्मन बन गए तो सर, अगर उन दोनों के बच्चों में प्यार हो जाए तो वो गलत फैमी दूर हो जाएगी और फिर से एक दूसे के दोस्त बन जाएगी सर, आप मेरा यह खेंड करिये, मुझे एक चांस दीजे, मुझे पूरा भरोसा कि मैं अपने प्लान में जुरूर कामे हो जाओंगा, सर, प्लीज जाँज येस येस सर येस सर येस सर येस, येस प्लीज चुके हमारे पास कोई दूसरा प्लान नहीं है जिससे हम सूरस सिंग और लाला के गैंक्स पर काबू पासके इसलिए मैं इस्पेक्टर कामदेव सिंग को एक महिने का टाइम देता हूँ थैंक यू सार थैंक यू बगवार प्लीज इन्सपेक्टर शॹरीवस्तव देखो difficulty अब भी मुझे तवारे प्लैन पर भिरोसा नहीं है इसलिए आज केबात तुम इन्सपेक्टर शेरीवस्तव के साथ मिलकर काम करोगे मुझे सही हुआर रिपोर्ट मिलती रहे लिकिन सार इसकाम के लिए मैं आती है सार ओ गाड केडी, इस इस इंसपेकर शिरिवास्ता थांक्यू वरी मच्छ और शालने, आज से तुम केडी को ऐसेस्ट करोगी इन अपरेशन प्याराना प्याराना सार एक नया शब्द बनाया है बड़ों का याराना कराने के लिए छोटों का प्याराना कराना बहुत जरूरी है प्याराना आपका मतलब है कि आपने जो कुछ भी कमिशनर साहब से कहा वो सब हुआ ही नहीं था वो सब आपकी मंगणत कहानी थी मेरी मंगणत कहानी थी पूरी कहानी लड़के लड़के की पहली मुलाकात से लेकर लाला और सूरज सिंग का आपस में गले मिलना वो साथ आपका खयाली पुलाओ था मेरा खयाली पुलाओ था आपको तो फिल्मी स्टोरी राइटर होना चाहिए था अपरेशन प्याराना की काम्याभी के बाद कि पिल्मी सटोरी राइटर बनने काही इरादा है Expression प्याराना कहां से शुरू होगा sir söz कि प्लूज कॉल मी KD ओके केदी पेछे तो चलकर उन प्यारे प्यारे बच्छों को देखना होगा इनका प्याराना कराना है पहले किसी देखना है? लड़के को या लड़की को देखना तो पहले लड़क लड़का लेकिन केटी लड़का मिलेगा कहां धूनते रहे जाओगी अजी धूनते रहे जाओगी प्यार में हर कोई खो गया, समाना दीवाना हो गया गार में हर कोई खो गया जमाना दीवाना हो गया दिल के पहलों में दिल सो गया जमाना दीवाना हो गया प्यार में हर कोई खो गया जमाना दीवाना हो गया जमाना दीवाना हो गया इन गलीओं में बचके रहना नच खत प्रेम कुमारी इन गलियों में बचके रहना नटकत प्रेम कुमारी इस बस्ती में रहते हैं सब के सब प्रेम पुझारी चटक मटक के मचलियों कोई नमक लगा कर चकलेगा चटकीली चटक जवानी को चट से अखियन में रख लेगा सुन्दर लड़की है जहां तंदुरुस्ती है वहां सब का दिल इश्क में खो गया जमान नी वन अगया दिल के पहलू में दिल सो गया वो दिल के पहलू में दिल सो गया समाना दीवाना हो गया दिल की एक हंजर चलवाए कितने हिटलर आए पर इश्क में पाबल दीवानों को वो भी रोप न पाए लहू दिलों का जब चाहत के रंगों में धलता है तब तब इस दुनिया में सुन्दर ताज महल बनता है मैंनी राग छिळा मेरी राग में जाजू कर दिया दरने वाला वो कल तो गया जमाना दीवाना हो गया दिल के पहलू में दिल सो गया जमाना दीवाना हो गया जमाना दीवाना हो गया जमाना दीवाना हो गया जमाना दीवाना हो गया तोपी के नीचे क्या है तोपी के नीचे तो सरफ चोरी का माल ही हो सकता है लेकिन हमरा यह भी खयाल है कि हमरा बिटवा चोरी नहीं कर सकता काये कि उसके बाप के पास बहुत पैसा है यो राइट बाबुजी एक्चली वो क्या है बाबुजी कि आप कमाई में जो मज़ा है न वो मज़ा ना बाप कमाई में है ना आप कमाई में है तो यी तुमरी मेहनत की कमाई है जी हाँ, खुद को खत्रे में डाल कर और अपनी जान की बाजी लगा कर जीते हुए पैसे साब बास बेटे, साब बास तो इसका मतलब यह हुआ कि हमरा बचवा अब जुआ खेलने लगा है नहीं नहीं बाबुजी, मैं जुआ नहीं कहलता हूँ मैं तो शर्त लगाता हूँ यह देखे, यह दो हजार रुपये चार माले से पानी में कूदने के और यह पांच सो रुपये बंबे से पूना नहाई घंटे में पहुचने के और बाबुजी, यह एक सो एक रुपया सर से नारियल थुणने का क्यों? क्यों ख्याल है? बहुत खुब यू मीन तू गुद एक बात बता बिटवा हमसे तुम हारने का काल होगे हारने का तो सवाल ही नी पैदा था बाबुजी तो और अगर आपको यकिन न हो तो तो? लगा लेजे शर्त ठीक है अगर तुम जीत गए बबुआ तो जितने पैसे हैं उसके दस गुना तुम हारा और अगर तुम हार गए तो आज के बाद किसी के साथ तुम सरत नहीं लगाओगे मंजूर मंजूर ए मंगल जी सरकार जराब बंसी से कौँ कि मुन्ना के लिए धेर सारा दूद लेकर आएं बहुत ताकत खच होने वाली है ने ने खर तो आपके पैसे होने वाले बबुजी पूरे 26,000 और दस अरे बेटा जी हमरी बात मान दो हाँ अपना ये दूसरा हाथ भी लगा दो लगा दो बेटा लगा दो अरे नहीं बाबुजी आपको रहाना तो मेरे पाएं हाथ का खेल है सरकार दूद थैंक यू आई मीन दूद की जरूद आपको ज़्यादा है बाबुजी आप ही पी लीजे बचवा तुमको पता है ना कि हम दूद नहीं पीते हैं पता तो है बाबुजी लेकिन ये नहीं पता कि क्यों नहीं पीते आप हम पीते थे बेटा बहुत सौक से पीते थे एक ही गलास से आधा वो पीता था आधा हम बाबुजी लड़का हुआ लड़का हुआ लड़का हुआ अरे भाशन मंग कर इधर आप और देख अपने बेटे को कितना खुमसूरत है अपने बाप पर नहीं गया अ χाहिए अरध बाप की सकल में काख रावी है जरा बताऊ तो सभी अफ़ में बouveं कीजिए आपनी यारी और अपने बेटे को गोद में तो लीजिए अरे नहीं भाव जी अमरी गोद में नहीं पहले इसको लाला कीãyी गोद में डालो करहें कि हम लाला के त 오른 पिटवा भीलाओं का वो इसे भी बहुत बघ्जों इसी ऑध्य हाय ईसे इन्हाप बच्चा इन्हाएं के प्रिया कर दो तो लड़की का नाम हुआ और नहीं तो का अरे भौक जी हमको लड़का हुआ इसको लड़की ओगी तभी नंदोनों का श्रस इस पहले तू, ना बचवा, बिटवा, पी ले, अच्छे, पहले मैं पता नहीं किसने एक दिन हमरे दूद में चहर में ला दिया उस दिन के बाद से लेकर आज तक हमने दूद के क्लास को कभी हाथ नहीं लगाया सरकार बादल गफो हाँ बादल बोलो फिल्ख है उस हराम जादे के उमर बहुत लंबी है भाई साव, इस से बढ़िया जगे अपने दंदे के लिए तो होई नहीं सकती पानी का रास्ता खुला जमीन का रास्ता खुला और उपर आस्मान, आस्मान का रास्ता भी खुला ही खुला जगे तो अपने काम की है बात कर लो हाँ जी राम शाही साही नमस्कार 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 साही नमस्कार अरे जीते रहो साही जीते रहो हमारे लाला जी को जगे बहुत पसंद आ गई है साही लाला जी को जगे पसंद आ गई ये तो बड़ी जुले लाल का करपा है बड़ी स क्या गवर्मेंट का है उसकी फिकर मत करो हम लोग संबाल लेंगे साहिं गवर्मेंट का नहीं है मुलाइट ये का music फारटी का भी नहीं है कश का रफड़ा है ठमीज से बात कर बत्तमीज जिसके आवाज में सेर की गूंज है जिसको देखने से आखों के आगया अधेरा चा जाता है लाला का पुराना दुस्मन सूरच बड़ी बड़ी बाते करने से पहले ये भी जान ले जहां लाला पहुन जाता है वहां सूरच को भी गरण लग जाता है ये मत भूल लाला जिस जमीन पे खड़ा तु सास ले रहा है उस जमीन पे सूरच का राज है लाला ने अच्छा अच्चो के राज बडल दी है सारी, आपकी ये जमीन अमने खरीद ली तु ये जमीन नहीं खरीद सकता क्यों तुने ये जमीन अपनी समाधी के लिए पसंद कर रखी है समाधी तो उसकी बनती है जो हमरे इलाके में आने के जुर्रत करता है और लाला जिस इलाके में कदम रख लेता है वो जमीन उसकी हो जाती है और जो हमरे मर्जी के बगैर हमरे इलाके की जमीन पर अपना कदम रखता है वो अपने कदमों पर नहीं बलकि दूसरों के कंदों पर लोटके जाता है नहीं आज गुली नहीं चलेगी काहे रे लाला इतनी जल्दी घबरा गया लाला ने हमेशा मौत की आँखों में आँखे डालकर जीना सिका है सुरज लेकिन आज लेकिन आज अज अपनी बेटी के जनम दिन पर हम किसी का खुन नी बहाना चाहते है काह परिया का जनम दिन आज 26 अक्टूबर है काह जी हाँ सरकार ठीक है लाला जा तेरी बिटिया के जनम दिन पर ही तेरा मृत्यू दिन हो ऐसा हम भी नहीं जाएंगे दोस्तों पहली खुशी की बात ये है के आज परिया का जनम दिन हो और दूसरी खुशी की बात ये है के मैंने अपने गुडिया के लिए दुला चुन लिया है और वो है बल्विन दरनाथ उर्फ बोबी मुबारक हो लड़की की मंगनी हो गए हाँ किदर इधर हालो कामरे जिलेशिन थाइखियो ममी पापा फिर अपने साले की बातों में आ गए है मेरी शादी बॉबी से कराना चाहते है मैं क्या करूँ ममी प्रिया बेटी प्रिया अरे क्या हुआ तुम पार्टी छोड़कर यहां क्यों आ गई है मेरी शादी तह करने से पहले आपने मुझ से पूछा भी नहीं अरे इसमें पूछने की क्या बात है बेटा बॉबी से अच्छा लड़का और का मिल सकता है अमेरिका से पढ़कर आया है शरीफ है समझदार है और फिर अपने सुरंदर का बेटा है पापा मुझे बॉबी बिलकुल अच्छा नहीं लगता क्या खराबी है उसमें वो तो मैं नहीं जानती बट बट आइजस्टों लाइक इम पापा मैं जानता हूं तुम क्यों पसंद नहीं करती सिर्फ इसलिये न कि वो तुमारी सोतली मा का पतिजा है देखो बेटा मैं तुम पर कोई जबरदस्ति नहीं करना चाहता लेकिन तुम कुछ दिलों के लिए बॉबी को देख लो परख लो और अगर पसंद ना है तो तुम्हारी लिए लड़कों की क्या कमी है थैंक यू पापा तुम बहुत तेज दोड़ती हो शालू थोड़ी मेहनद दोहर करो तो पीटी उशा की खाली जगा ले सकती हो थैंक यू पुलिस से निकाले जाने के बाद कुछ तो करना ही पड़ेगा न पुलिस से निकाली जाओगी तुम क्यों हम दोनों को निकाला जाएगा क्योंकि आपका फ्लान फेल हो चुका है हम गय थे लड़का और लड़की का इश्ख करवाने और हमारी आखों के सामने ही लड़की की सगाई हो गया अरे सगाई हुई है शादी तो नहीं हुई न वो भी हो जाएगी अरे नहीं हो सकती तुमने शायद नोट नहीं किया जिस वक्त लाला ने अपनी बेती के सजाई का ऐलान किया था उस वक्त लड़की चिड़कर दूसरे कमर में चली गई थी इसका बतल लड़की को लड़का पसंद नहीं है मान लिया नहीं है तो तो ऐसे नाजुक मौके पर अगर हमारी दूखी हीरोईं की जिंदगी में हमारा हंसा हंसाता हीरो आ जाए तो सोचे बला क्या होगा क्यों आरा जीनियस केडी क्या नजर है तुम्हारी मुझे हमेशा मतलब की चीज फॉरण दिखाई देती है लगाईगे तो हार जाएंगे नहीं लगाएंगे तो पच्टाएंगे रुवाल गलास इसके नीचे से निकल जाएगा लेकर एक भी गलास दैका और अगर एक भी गलास दिल गया तो आपका पैसा डबाब मेरी तरफ से लेकिन मैंने तो इतनी बड़ी शर्ट नहीं लगाई थी अब लगा लो भाई मुझे मंजूर है लेकिन आप हार जाएंगे यही तो हम चाहते हैं ठीक है तो कहिए क्या करना है अरे साब हम तो कड़ी कमान के तीर है एक बार निकल जाए तो निशाने पर लगे वेगार वापस नहीं आते हैं कहिए कैसे पटाना है इनको इनने मेरी उन्हें अब समझे क्या फार गए यह पैसे हाथ में रखें मैं अभी आया हालो जरा काने दर किजी एक रास के बाद कहिए जो भी कहना है वहीं से कहिए मेरे कान काफी तेज है आओ और मैं भी तो गोड़ मारम मुझे कहना इतना ही है कि आप बहुत की खुबसूरत है और कोई भी खुबसूरत चीज अकेली अच्छी नहीं लगते है उसका जोड़ा होना जरूरी अब देखें न भगवान ने भी हर चीज दो ही बनाए है पेड में से पतियां दो निकलती हैं नदी के किनारे दो होते हैं आखें भी दो होती हैं कान भी दो होन भी दो अर्था दुनिया में सब जोड़े ही जोड़े तो फिर आप अकेली क्यों इसलिए कि दिल एक ही होता है क्या बात करें आपने मज़ा आ गया मगर जब बात दिल तक आई गई है तो मैं इस्ता कहूंगा कि इस पूरे 10,000 रुपए में मुझे आपी की शकल अदर आ रही अगर आप प्यार से मुस्कुरा दे एक कप चाह पीले और थोड़ी रे डांस कर ले मेरे साथ तो इस 10 में से 5,000 रुपए आप क्या हो सकते हैं अरे मैडम आप जाकर रही है अरे बात दो सुनिए अरे अपनी राए तो बताती चाहिए हाई मेरी राए ये है कि मेरी राए से पहले आप उनकी राए जाननीजी जो आपके सामने खड़े है मेरे मंगेतर बाबी मंगेतर मंगेतर को मारिए खोली आप आप तो बाबी बाबी भाई या मैं इसवाई इससे यही कह रहा था कि आपके साथ कोई बाबी भाई या जैसा लड़का होना चाहिए नहीं तू गूद लुड कि बारिश नहीं तूफान साले टकलू ऐसी लड़की को पटाने भेद भी जिसका मंगेतर उसके साथ है और भी मारा मारी हो जाती तो देखो मेरे दोस्त असली शिखारी को सी शिकार में मजा आता है इस में खत्रा अगर ये बाट नहीं होती तो लोग जंगल में गला दाकट कर पुर लगेगा तो ये सजन हरी वैसा है बाइदेवे डूंट गेट पर्सनल यह मेरा जाती मामला है दस और दस बीस हजार रुपया तू गूद अलो गें प्रिया जी ऑन सेकेंड थाट्स आपको बबी जैसे लड़के के साथ नहीं होना चाहिए वो क्या है कि आपके साथ बैठा हुआ वो ऐसा लगता है कि जैसे सेब में कीडा लग गया हो अगर आपको सगाई ही करनी थी तो मुझ जैसे लड़के से करती ना कम से कम साथ में बैठकर शर्मिन्दा तो नहीं होना पड़ता है तुम फाला फिर से आ गया है बैठी बैठीए बैठीए नहीं बैठेंगे खड़े रही है प्रिया जी हम दोनों की तरफ जरा गहर से देखिए मैं देखने में इन से ज्यादा खुबसूरत हो और लिबास भी ज्यादा बेठर पहनता हूँ यह तो कुछ यूस पेपर जैसे लगते हैं यूस पेपर अखबार और गाह भी इन से ज्यादा अच्छा सकता हूँ इनका तो पता नहीं सुर भी निकलता है कि नहीं और ना चाल जिस कितनी भयानक हो वो नाचेगा क्या और मैं मैं जब नाचता हूँ न तो पैर फ्लोर पर नहीं हजीनों के दिल पर पड़ते हैं था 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 और लड़ने भिड़ने में भी कम नहीं हूँ कुंग्फू, कराठे, बॉक्सिंग इन सब में काली पेटी है मेरे प He's too violent, इसे यहां रखी है , इतने बड़ी होटल में लटी जगरने की बाते कर रहे हैं क्या बात कर रहे हैं , भागता हूँ ना रोज भागता हूँ, दोमील भागता हूँ और आपसे तेज भी बाता हूँ गा बगीए वगीए captiv अगर इस दोड में आप जीते तो इस सारे नश्टे का पैसा मैं दूँगा मन्जूर मन्जूर है लेकिन मैं इसके साथ रेट को लगाऊंगा इसलिए कि ये प्रिया की बात की इज़त का सवाल है जो इस होटल का चक्कर लगाकर पहले वापस आएगा वो जीता ओके तु अइसा करते हैं आप लेट से जाएए मैं राइट से जाता हूं फ्रिया जे खाउंज ब्लीज अन्यमाद अब क्या हुआ ऐसा क्यों मैं लेट से तू राइट से क्यों तो आप लेसर जाए ये राइट से, बात एक ही है बॉबी भाहिया प्रिया जी, वन्स मोर प्लीज अन्या मार्ट, गेट सेट, गो तुम पॉपस आ गए है? एक्चुली मेरा मकसद रिस लगान से नहीं था बैठी बैठी, प्लीज मैने तो उशत लगाई थी कि आपके साथ बैठ कर एक कप चाए पी कर दिखाऊंगा आ, तु गुड़, वाट बिचार अब बबी विया, तुम्हारी मदद से मैं ये शर्ट तो जीत गया थाइंके बई माच क्यों चीत? बाभी बाई ही है ये चीत है, ये धोटे बाद है ये जोटा, ये दोखाई में मुझे बेखू बना दिया मैने तो हार मान ली ये ये लिजे बिल के पैसे, काफी होंगे और बाके बज़ा है तो आप रख लीजेगा प्रिया, बाई बीस हजार बीस हजार? ये सर, रुपीज ट्वेंटी थाउजन ओली क्यों? किस लिए? शर्ट के लिए सर शर्ट? तुम क्या सरकारी पैसे से जुवा खिल रहे हैं? जुवा नहीं है, सर, शर्ट है वैसे भी शर्ट के लावा कुछ चारा ही नहीं For your kind information, अखर मैं शर्ट हार गया तो समझ लीजे कि आप शर्ट जीद गए What, what nonsense are you talking? Sir, केडी ने राहूल से शर्ट लगाई है कि वो प्रिया को पठा लेगा पठा लेगा? I mean, Sir, कि राहूल प्रिया को अपने प्रेम के जाल में फसा लेगा और राहूल मान भी गया है What is this stupidity? Don't say, एक पैसा नहीं मिलेगा Sir, तरह हिसाब लगा, ये लाला और सूरज के गुंडों पर पुलिस ने कितनी गोलियां वेस्ट की है एक गोली 65 रुपे किये, Sir सपोज वो 10,000 गोलियां और चलाते हैं, तो मतलब समझ लिए 6,50,000 रुपया 6,50,000 रुप में से अगर 20,000 निकाल दिये, तब भी पुलिस को 6,30,000 का फाइदा होता है और इस तरह अगर राहुल और प्रिया का प्याराना हो गया, तो हो सकता आप D.I.G. बना दिये जाए, Sir Shut up! Shut up! Dolceins, and get out from here! Yes! Sir! Yes, Sir? Yes. Oh, okay. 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 Thank you, Sir. मुझे पूरी उमीद थी कि बात आपकी समझ में आ जाएगी. Bye-bye, Sir. लुआ इसा जादू का नुस्खा मिला है, कि सारी हसी नुस्खी इस दिन बाभी से हार गया था ना, इस लिए प्रैक्टिस कर रहा हूं। है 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 क्या ऐसा जादू का नुस्खा मिला है कि सारी हसी भूल जाओगे तोड़ता हुना तो हवा भी पीछे रह जाती है बिहाइन और अगर यकीन नहों तो आज हो जाए फिर से मकावला है और इस बार हम दोनों एक ही साथ एक ही डिरेक्शन में दोड़ेंगे बोलो नौ नो नौ रहे यार तुम गोड़े पर में पैदल तुम गोड़े के साथ रेस लगाऊँगे इंपॉसिबल तो लगाई ये शक्त दस हजार में यह मिस्तर मसा विशाफ तेस tutti लगाऊँगा है ओके ओके रिलाक्ष नौ रेस नो दस जार मन्सूर है अहां तु गड़े माह ये क्या पर रहे हो तुम? एक मिनिट भाईे, लाल मेरी चीवी कमाल की चीज़ है छूकुल, इसके लिए ये रख लिजी अपने पास पर रखे तेंक्यू प्रिया जी, यही वो जादू का नुस्खा है जिसके लगात ही आदमी के पैरों में पर लग जाते है और उसके बाद, वो ऐसा दोरता है, ऐसा दोरता है की खोड़ा भी अगर उसे सूंग ले तो दुम दबा कर भाग जाए क्यों, मिस्टर गोड़े? इदर आईए, इदर आईए, कहां भाग रहे? इदर आईए, इदर आईए, तार्टिंग लाइन यहाँ पर है, प्लीज तुमसे ज्यादा बदमाश आदमी, मैंने आज तक नहीं देखा, और इस से ज्यादा सेक्सी हसी, मैंने आज तक नहीं सुनी, ठुगुड आई नो, लेकिन यह नहीं जानती की तुम्हारा नाम क्या है, प्रेम पुजारी, सज बताओ राहुल राहुल, और काम महाब्बत और यह वो काम है, जिसमें दूसरे किसी काम के लिए, वक्त ही नहीं मिलता शर्ते लगाने के लिए तो वक्त मिल जाता है हाँ, वो तो अपनी होबी है वैसे, मुझसे मिलने के लिए भी तुमने शर्त लगाई थी ना और वो शर्ट तुम्हें जीत भी गया लेकिन अपना दिल हार गया यह दालोग पेसे आपने कितनी लड़कियों को सुनाया है ज्यादा नहीं यही कुछ पांच है लेकिन तुम्हारे मामले में बहुत ही सीरियस मुप्रिया मैं वादा करता हूं कि मैं जो कुछ करूँगा मैं तुम्हारे सिवा किसी और के साथ नहीं करूँगा मैं तुम्हारे प्यार में रूमियों फरहाद एक्शुली मजनू से भी ज्यादा दीवाना हो चुका हूं मिस्टर दीवाने जमाना बद चुका है तुमने बहुत ही शर्टे लगाई होंगी और जीते भी होगे लेकिन ये शर्ट तुम नहीं जीतोगे तुमी नहीं प्रिया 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 सोच लिया मैंने एए मेरे दिल बर सोच लिया मैंने एए मेरे दिल बर है इरादा किया मैंने जाने जिगर एक तेरे जिवा उसे और किसी से प्यार करना नहीं किस मार जिया प्रिया लखला प्रिया मैंने अडिया atmos्ट लिया प्रिया chicken Pepper chicken ba दिल नशी है तो, दिर्बा है तो, मेरे खाबों की अब तरह है तो नाजनी है तो, महजबी है तो, दिल से चाहे वो हती है तो महजबी हु मेरे मैने ली है कसम मुझे आहां भरना नहीं सोच लिया मैने, ऐ मेरे दिल बल पॉबी तू है धरकंग में तू है थासों में तेरा ही जलवा मेरी आखों में प्यारा ना था प्यारा आया है क्या दशा मेरे दिल रचाया है दुछ पे ही लुटानी है जान मुझे किसी और पे मरना नहीं सोच लिया मैंने है मेरे दिल पर है राजासिया मैंने जाने जी गए एक से दिवां से और किसी से प्यार करना नहीं सोच लिया मैंने है मेरे दिल पर जाने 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 जाए जाने का उत्वन कर दो किसी स्थार्ट मैं तछी देखो, देखती जाओ, हाला हो क्या है, कैसे समझाओ, पूछना साथे, क्या किया मैने, दिल दिरा लेके, दिल दिया मैने, कुछ भी हो तरम अन्जा में वखा, मुझे को दरना नहीं, सोच लिया मैने, है मेरे दिल बर, है रादा किया, मैंने जाने जिगे, इक तेरे दिवा मुझे और किसी से यार करना नहीं, सोच लिया मैने, है मेरे दिल बर, है रादा किया, मैंने जाने जिगे, इक तेरे सिवा मुझे और इक ती में, प्यार करना नहीं, प्यार करना नहीं, प्यार करना नहीं, मैं कुछ नहीं सुना चाहता, मैं बुरे धंदे जरूर करता हूँ, लेकिन मेरा नाम बुरा नहीं है, और तुम मेरा नाम खराब कर रही हो, यह मैं हर्गिस बरदाशनी कर सकता, प्रिया, अगर तुम्हें कोई लड़का पहले से पसंद था, तो बता देना चाहिए था, अपने दाड़ी का दिल दुखाने की क्या ज़रूरत, मैंने किसी का देलविल नहीं दुखाया, पापा नहीं कहा था, कुछ दिन बॉबी को देख लो, परक लो, मैंने बॉबी को देख भी लिया, और परक भी लिया, मुझे बॉबी से शादी नहीं कर दी पापा, देखो बेटी, अगर तुम्हें भाई साब की इजद का थोड़ा सा भी खयाल है, तो तुम वही करो, जो हम सब कह रहे हैं, अरे वरना सारा शेर इन पर हसेगा, और कहेगा, लाला मदन ला मलोतरा अपनी बेटी तक को कबजे में नहीं रख सकते, क्या मतलब है आपका, लाला मदन लाल मलोतरा की बेटी आवारा हो गई है, और नहीं तो क्या, मेरे होते हुए एक गुंडे छोकरे के साथ घुमना फिरना या आवार की नहीं तो और क्या है, ओ शरा पाबी, बहुत ह हो गया, मैंने तुझे उड़ना सिखाया था, मैं तेरे पर काड़ दूगा, फिर अंदर, कोई अच्छा सा मुरद निकलवाओ, अट तालीस घंटे के अंदर अंदर नोनों की शादी करवा देता हूँ, देखता हूँ मेरा कहा कैसे नहीं मानती है, बापा मुझे इसका अफसोस नहीं कि प्रिया की शादी उस बुजदिल के साथ हो रही है, अफसोस तो इस बात का है कि तुम जैसा बहादूर लड़का हार गया, और ये कर भी क्या सकता था लेड़ी, वो राहूल के बाप के जानी दुश्मन की बेटी है, दुश्मन के साथ प्रि तुमीन मिस्टर चोहान ने मिस सायुकता को किड्नैप करके मिस्स चोहान बना लिया, तु गुड, या, लेकिन किसी न उसे रोका नहीं, अरव राजा जैचन करता भी तो क्या, तलवा चला नहीं सकता था, तीर चलाता दो सीधा सायुकता को लगता, फिस्विराज चोहान दोड़ा-दोड़ा कराए, और संयुकता को लिकर फोर, लेकिन कहां विस्विराज चोहान और कहां, राउल, राउल, कोना बैं, कोना बैं, कोना, तेरा बाप, आएदे मैं अपना मू देख्या, ऐख्या है, ऐसे कि धुनकियों में अर्थ इस राव मी बाप बन जाता है, बाप, इतो मेरा बाप पा, हाथ है, बही तेरा बाप हूँ, सम्झा, ए माडम मेरा मूग यहा देखिविए, चलो टो, उटो यहां से, get out from here, come on, बहुत हो गया, बहुत हो गया, रखता गयाना, चलो उटो ए मैडम, चलो out, get out हुजूर, मालक सलामत रखे, जोडी बनी रहे, लड़के वालों की तरफ से जोडा आया है जोडा? लेकिन सुरिंदर ने तो ऐसे कुछ नहीं बताया था अरे, आप आनी भी दीजे ना, हमारी एक ही तो बेटी है, और भाई साब का एक ही बेटा, दिल के सारे अर्मान निकाल लेने दीजे ना ठीक है, आने दो बार आगे, बार आगे, flood, help, help, help चुल्लू भर पानी को तु बार कह रहा है, आज से तेरा ये गांजा, चरस, शराब, लड़किया, सब बंद वाई दैट, वाई, वाई, क्योंके तेरी शादी होने वाली है, वाई, शादी के खेमा इतनी महिंगी, नो आजादी, मुझे ने करने है ये शादी, अबे इडियट, ये तेरी शादी नहीं, मेरा सपना है जो साकार होने जा रहा है पंद्रा साल मैंने मैंनत किया, लाला की तुझोरी की चावी, हसल करने के लिए, मैंने लाला को उसके दोस्त से अलग किया, लाला की भीवी को रास्ते से अटाया, अपनी बेहन की शादी लाला से करवाई, अब, अब मुश्किल से, प्रिया की शादी तुझ से करवाने के लिए राजी किया है मैंने I love you dad I love you चलिए let's go कहा जा रहा है प्रिया के खर नेशनली क्यों क्यों कि आप में प्रिया को मुझ जैसा तूला दिला है इस बात की मुभार्ग बात ने निकलिए आरे बेवकूफ तुझे इतना नहीं मालूं शादी की एक रात पहले दूला दूलन एक दूसरे की सुरत नहीं देखते ओ वेली नो मीटिंग नो मिलन ओके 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 समाल ले अपने आपको सुधार ले एक बार तेरी प्रिया के साथ शादी हो गई न, तो हमारे हाथों में इतनी दौलत आ जाएगी, इतनी दाकरत आ जाएगी, कि हम सारे शहर का बैंड बजा देंगे, बैंड रोख सके तो रोख मैं तुझे लेने आया रोख सके तो रोख मैं तुझे लेने आया तौफा मोहबत का मैं तुझे देने आया हाँ, रोख सके तो रोख मैं तुझे लेने आया तकरा ये बेकार है, सची में सचा मेरा दार है रोख सके तो रोख मैं तुझे लेने आया दौपा मोहबत का मैं तुझे देने आया हाँ रोख सकीतो रोख मैं तुझे लेने आया होंगे मोहबत के दुश्मन हजार इसकी तो करवाह मुझे को नयार दिल की लगी क्यो है बतलाओंगा सारे जमाने से टकराओंगा मैं हूँ पागर दिवाना करेगा क्या जमाना ये समझना दिवानी के मैं डर जाओंगा रोख के दो रोख मैं तुझे लेने आया तौफा मोहबत का मैं तुझे देने आया आ रोख सके दो रोख मैं तुझे लेने आया रोख मैं तुझे लेने आया रोके किसी के भी रुकता नहीं आगे किसी के मैं जुकता नहीं हाँ उल्फत की ताकत देखाऊंगा मैं तुझको उठाके ले जाऊंगा मैं सुन ले मेरे सनम मैंने जी है कसम होगी जीवार कोई गिराऊंगा मैं रोक सके तो रोक मैं तुझे लेने आया अरे तोहपा मोहबत का मैं तुझे देने आया हाँ रोक सके तो रोक मैं तुझे लेने आया तोहपा रोक सके तुझे तो रोक मैं तो रोक मैं तुझे लेएक्षण। रोक मैं तुझे लेएक्षण। जा हमतोर तेफिए स्थराइस कि बता है तोग builders बज़ के अँभर बर दोजंomet chiarने कि अँभर पर मीतails О पे अँभर वोः जब अँभर अँभरे वोजन relación प्लीव Sabya जब खगप एंदyty लुख जाओ, वहना गोली मार दूना गोली चलाने से पहले सोच लेना लाला अगर निशाना गलत लगा तो तुम्हारी बेटी मारी जाएगी अगर निशाना सही लगा तो मेरा बाप सूरज सिंग तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ेगा क्यों, लगीनवाद निशाने पर टू गुद सूरज बार निकल सूरज रात को सूरज जून रहा है लाले लगता है तेरी जिन्दगी में अंधेरा बहुत बढ़ गया है बोल क्यों आया है? एक भूल का सुधार करने आयों कमीने मैं समझता था कि तेरा बेटा एक शरीव औरत की अउलाद है जिसने कभी मुझे भाई कहा था इसलिए उसमें थोड़ी सी शरावद भी होगी लेकिन लेकिन आज मुझे बता चला वो सिर्फ तेरा बेटा है सिर्फ तेरा उसके खून में भी वही कमिनगी है जो तेरे खून में है निकाल बाहर उच्चुए के बच्चे को जो बाप के बिल में जहां घुसा है वरना वरना आज ये इलागा खंड़ा बना दूँगा ओए लाला बेव कोफे मत कर हमरे घर में हम पे वार करके तू जिन्दा नहीं बचेगा अब बता हमरे बिटवा ने का किया है तेरा बेटा मेरे घर से मेरी बेटी को उठा कर लाया है बता का है मेरी बेटी अगर तू सच कह रहा है लाला तो हम अपने राहूल को इसकी सजा जरूर देंगे हम तुमसे वादा करते हैं लाला कि 24 घंटों के अंदर हम तुमरी प्रिया को खुद तुमरे घर वापस लेकर आएंगे ठीक है सुरज लेकि र्याद रख अगर 24 घंटे के अंदर मेरी बेटी मेरे हवाले नहीं की गई तो मा कसम तू उम्रे बार अपने बेटे वर होएगा माइब ग्रिया माइब ग्रिया मैं जीत गया गुद इवनिंग शालिनी जी कैसी है आप मैं जीत गया भई सौरी अंकल टक्स जीते आप नहीं जीता मैं हूँ निकाली ये 20,000 रुपा है 20,000? कौन सी 20,000 रुपे? अरे आपने मुझसे शर्ट लगाई थी लड़की को पटाने की और अपने साथ लाने की मैंने अपनी शर्ट पूरी कर दी है और अगर आपने भीमानी करने की सोची भी तो अच्छा नहीं होगा तुम मजाक कर रहे हो मजाक बिलकुल नहीं कर रहा हो रियली? लेकिन तुम तो प्रिया से प्यार करते हो ना प्यार? हाँ मैंने तो ये सारा ड्रामा सिर्फ शर्ट के लिए किया था अब आप महल निका लिए और तारीफ कीजे कि किया ड्रामा था वा, वा, लेकिन तुम तो राहूल से प्यार करती हो ना प्यार? मैं तो इसके साथ इसलिए आ गए थी, क्योंकि मुझे बॉबी से शादी नहीं करनी थी वरना अपने बाप के दुश्मन के ओपर तुमें थूक भी नहीं मगर मैं अपने बाप के दुश्मन पर थूकने के लिए तयार हूँ तुम अखूँ यहां से शुरू होता है आपरेशन प्याराना पार टू हाँ तो मिस्टर राहूल सूरज परसाद सिंह क्या ख्याल है आपका? ख्याल तो बहुत अच्छा है और खुशी इस बात की है अंकल टक्स कि आपने घर बहुत अच्छा चुना है एंक्यू लेकिन दुख इस बात का है कि आपकी मौत भी इसी घर में होगा क्या यहाँ इसलिए मैं आपसे पूछा चाता हूँ कि आपको किस किसम की मौत पसंद है नेचरली जो आराम से आजाए भाई आराम की मौत आपकी किसमत में है नहीं क्यों वो इसलिए कि अब तक मेरे बाप और इनके बाप आपको शेहर के हर गटर में ढूंद चुके हों गटर? जी हाँ और अगर आप शेहर में नहीं मिले तो आप बहार निकलेंगे एक बात मेरी भी सुन लो कभी-कभी आपकल को धूप दिखा दिया करो पढ़ना पढ़े-पढ़े सर जाएगे क्या मतलब? मतलब मैं बताती हूँ तुम्हारे बाप को ये पता कहने न लेगा कि इस चाल के पीछे केडी का हाथ है तुनिया के सामने लड़की लेकर तुम भागे हो तलाश तुम्हारी हो रही होगी दूसरी बात आदमी चोर को हर जगा ढूंटा है लेकिन अपने घर पर कभी नहीं ढूंटा ऐसे बरकुरार तुम्हारी इतला के लिए यह बंगला तुम्हारे बाप का ही है मेरे बाप का? जिया जिस पर मैंने कबजा कर लिया है और पहरेदारों को पासल कर दिया है इसलिए तुम्हारा बाप यहां कभी नहीं आ सकता तो फिर मेरे आप बाबुजी को नहीं जानते वो यहां आएंगे जरूर आएंगे चाहदो लगा लो शर्त लग गई तुम और तुम्हारी शर्ते यह तब तुम्हारी वज़े से हुआ है प्लाडी हैल ओ शराब पीछे क्यों आरे क्या बदबद कर रहे हो तुम एक हाथ मारूंगा दाथ निकाल दूंगा नाखो नेखे आखे निकाल दूंगी बड़ी है आखे निकालने वारी चाहद पीछे हाँ पीछे हाँ मैं तुम को च्छावी रही जोद अच्छ लोगी अरे अंकल तक्स अपको हतकडी लगाएंगे आख चावी चावी मेरे पास नहीं है मैंने खार दूंदो अधर धूंदो अरे चावी कैसे नहीं है अपके पास अध्करो यहाँ है और अब यहीं रहेगी और अब यहीं रहेगी केड़ी क्या सोच रहे हूं? सोच रहा हूं कि साइकलोजी की सारी किताबों को आग लगा दूँ क्यों? सवांक्रे गलत हैं एक सुन्दर जवान लड़का प्लस एक सुन्दर जवान लड़की इस एक्वल टू जवान महबदारब सब अख्वास है, जूट है इतनी जल्दी हिम्मत हार बैठे हिम्मत हारने की बात नहीं है शालू दुख तो इस बात का है कि मेरा सारा प्लैन गलत रिखला तुम्हारा प्लैन अनोखा जरूर है केटी मगर गलत नहीं है यह हो ही नहीं सकता कि एक दुस्रे के इतने पास होकर भी राहूल और प्रिया एक दुस्रे से दूर रह सके काम देव की कमान से तीर निकल चुका है बस अब निशाने पर लगने की देर है जमाने कोब तक नहीं है पता अगर हो गई हमसे कोई खता जमाने कोब तक नहीं है पता अगर हो गई हमसे कोई खता क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा जमाने कोब तक नहीं है पता अगर हो गई हमसे कोई खता क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा क्या होगा, क्या होगा देखे दिल पर अब चैन कहीं न आता है छोड़ो शरारत करना ऐसे मुहबत परना ठोड़ा पहक जाने दो नस्दीक तो आने दो दिवाने जरा मुझ को इतना बता अगर हो गई हमसे कोई खता बलिश और मच बया तो क्या होगा क्या होगा क्या होगा क्या होगा हमें बेताब है मोसं भी है गराई दी ओले मिरा दिल कब से मोती चुरा लू लब से गाहों में स्वाहें डालो मझ को गले से लखालो तुम्हें देखके हो रहा है नशा अगर हो गई हमसे कोई खता कहीं शोर मच गया तो क्या होगा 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 गुट गुट शालू तुमने ठीक ही कहा था काम देव की कमान जो निकला तीर पिजाने पर लगीग गया जेदि अतरा के मुभारिक हो बेटे बहॉत बहुत मुभार को हम तो कभी यषा कुछ भी नहीं सकते ते कि हम्रा ना मूझा करने के लिए हमरा बेटा क्योंगे भी द्यूस्मन की बेटी को उठाकर हमरे लेएगा इसी बात नहीं है बस समीज, बेटी दोस्त की होया, दुश्मन की, वो बेटी होती है, हाट और किसी भी बेटी को उसके बाप के घर से भगाया नहीं जाता, बलकि उसे डोली चड़ागर विदा किया जाता है मैं इसे भगा कर नहीं लाया हूँ बाबुजी, ये खुद अपनी मर्जी से मेरे साथ आई है देखे, आप गलत मत समझे, मैं घर से इसले भगा रही थी, कि मुझे उस बेवकूफ बाबी से पीछा चुडाना था जूट मत बोलो, बेरे बच्चो, और इन बंदूखों से बिलकूल मत दरो, बहादूर वो होता है, जो मौत के सामने साच बोलने की हिम्मत दिखाए क्या दो इनसे, क्या दो इनसे कि तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो यह तो सिर्फ एक नाटक था, अंकल तक्स, नाटक? और नहीं तो क्या, प्यार हो जाता है, जबरतस्ती कराया नहीं चाता तो क्या तुम दूनों मौत करता है अरा जरा ठहरो, हमरे भी तो समझाओ, एतनी देर से काब बकबक हो रही है कौन किसके साथ जबरतस्ती कर रहा है, बोलो मैं आपको समझाता हूँ बाबुजे, यह पागल आदमी, यह इंस्पेक्टर केडी सिंग है इन्होंने प्लैन बनाया था, कि अगर हम दोनों में प्यार हो जाए तो आपकी और लाला की दोस्ती एक बार फेश से हो जाएगी मगर हमरी और लाला की दोस्ती से इस पगलवा को का फाइदा होगा मुझे नहीं, सारे शहर को, सारे देश को फाइदा होगा तुम दोनों की गैंग वार बंद हो जाएगी तो कितने बेगुनाओं की जान बचेगी लोग आराम से सुएंगे इत्मिनान से अपने अपने काम पर जाएगे यह आई दिन की मारा मारी सडकों पर बंद हो जाएगी हर तरफ सुख होगा, जैन होगा, शान्ती होगी, अमन होगा हम तो सोच रहे थे कि राहूल को फसाने की कोसिस में तुझे किसी नदी या तालाब में दफन कर देंगे ना तरी अर्थी उठे और ना ही तरी समाधी बने लेकिन अब हम सोचते हैं, कि तुझ जैसे सीधे आदमी को मारना कव हत्या के समान पाप होगा जा हम तुमको माफ किया ए प्रियाद, लाला ने हमको बहुत गालिया दिये लेकिन उसके जवाब में हम उसे गाली नहीं बलकि उसकी बेटी इच्चत के साथ लोटाएंगे चलो हमारे साथ चौबेश घंटे का वादा करकी गया था, सुखर का बच्चा मुझे मालम था, उसके वादे पर यकिन करना लाला सुरत सिंग जब कोई वादा करता है तो उसे जरूर पूरा करता है सम्हाल अपनी बिटिया को प्रिया, मेरी बच्ची, तु ठीक तो है न? अब पूछ अपनी बिटिया से कैसे हमरा बेटा भगा कर ले गया था या खुद अपनी मर्जी से गई थी बलती क्यों नहीं जवाब दे जी, जी मैं मैं खुद अपनी मर्जी से गई थी सुन लिया, लाला दूसरों को बच सूरत कहने से पहले अगर खुद के सूरत आईने में देख ली होती तो आज तुमने बेटी का तमाचा तुम्रों मुपर इस तरह नहीं पुड़ा होता हुआ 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 आज तेरी वज़े से तेरी वज़े से वो मुझे गाली दे कर गया है मेरी दर्वाजे पर आकर मुझे जिल करके गया तेरी वज़े से अगर तु मेरा खूर ना होती तो मैं दफाओ जा आज से ग्रव तुमने मुझे पीमार कर दिया है अगर मुझे पहले बालूब होता तो मैं तुम्हे अंदर गुस्ने नहीं देता बाह से जूते लगवा के निकलवा देता तुम्हे सारा शहर सारा शहर हस रहा है पुलीस एक जोक बनके रह गी है एक आद्मी की वज़े से सिर्फ एक आद्मी की वज़े से और आज के बाद तुम्हारी शकल में मुझे नजर आई तो फिर वो तुरिया को वापस क्यों करता बाज साब वो तो ये ठीक कह रहा है भाया इसमें दोश किसी का नहीं है दोश सिर्फ उस बदबाश केडी सिंग का है जिसने जबरदस्ती मेरे मासूम बच्ची को रोक की रखा केडी को तो इस हरकत की ऐसी सजा मिलेगी कि जिन्दगी भर याद रखेगा लेकिन मैं तुम्हारे साथ हूँ क्योंकि मुझे आज भी यकीन है कि नफरत को नफरत से नहीं महवत से ही जीता जा सकता है निराश होने की जरूरत नहीं है केडी तुम्हारा एक तजर्बा फेल हुआ है लेकिन तुम्हारे थ्यारी फेल नहीं हुई थैंक्यू शालू हारे हुए खेलाडी को अमदर्दी भी इनाम लगती है तेरा इनाम ये नहीं है असली इनान तो हम देंगे हम ये क्या बत्तमीजी है जन्ति मैं पुलिस आफिसर हूँ पुलिस आफिसर थे थे मिंसर केडी थे और ये दूसरों के मामले में टांग अड़ाने की सथा है रुक जाओ लेकिन मैं अभी पुलिस आफिसर हूँ अर्ये मेरे खालव मेरी मंगेतर को बर्दगाने के लिए ये मेरे upperexpmentioned plan को बर्बाद करने के लिए आप रोहाँ! हाइक! चक्र! चक्र! अगाओक्र! रच्र! बच्र! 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 यह इस लिए कि तु दुबारा हुशारी मारने की कोशिश ना करें अगर इन्होंने बारा घंटे कुसार लिए तो फिर बचने की उमीद की जा सकती है लेकिन डॉक्टर साब देखे इस समय में इस से ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता अब इन्हों के पठे अगर शालू ने बयान दे रहा है और पुलीस केड़ी के होश में आने का इंतजार कर रही है तो जानता क्या होगा हम दोनों को फासी हो जाएगी फासी अब तो एक ही राफ्ता रहे जाए अस्पताल में ही उसे खतब कर देना चाहिए ये क्या कह रहे हो तुम मैंने खुद अपने कालों से सुना है अंकल तक्स को यह से शिफ्ट करना बहुत जुरूरी है मैं अभी पुलिस हैटकॉर्टस फोर लगा थी जब तक पुलिस यहां पर पहुचेगी हम में से कोई भी जिंदा नहीं बचेगा जल दिखीजे वो लोग आते ही होगी आये चली वो सारा इंस्पेक्टर केडी सिंह कौन से रूम में है आप कौन है पताती है केडी सिंह का कमरा कौन सा है यहां ओड आदू खोपड़ी I see you 5th floor रहूल वापिस लो वापिस लो साइड हटो खट जाओ राइट मेली जाएट राइट मेली जाएट पीया इसे पकड़ो रहूल तुम लोग जाओ जी जाओ वाद लोग दोड़े से चाह, दोड़े से जोड़े उतार प्रियों, उतार कर दोड़े तो तूमने सोचा! गुल्लू को उल्लू बनाकर इस उल्लू की जान बचानोगी! चलाओ! खूँद अ… बच्च उख्णनोगी खूफ। वाााााााााााााााााााााााा! तोलोर पीचे, बस चल्दी राफ, चल्दी घरियो, हरियो, कमान बकलो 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 प्रणाब्स प्रणाब्स प्रिया प्रिया केडी को होश आ गया है वो तुम दोनों से बात करना चाहता है मुझे तुम से कुछ जरूरी बात करनी है शालू मुझे सब कुछ बता चुकी अगर तुम दोनों ना होते तो शायद इस वक में हस्पिताल में होता लेकिन लेकिन वहां के मुर्दा खाने में मैं मामो और बॉबी को छोड़ूंगी नहीं उनसे आपका बतला जरूरूरूंगी तुम ऐसे कोई हरकत नहीं करोगी मगर क्यूँ भूल मेरे ही थी कोई जरूर नहीं कि दो जवान दिलों को पास पास ला दिया जाये तो तो वो महबद करने ही लगे यह सब कहने की बाते हैं कि आग और तेल को पास पास रख दिया जाये तो तो शोले उठेंगे तेल ज्यादा हो तो वो वो आग को बुझा भी देता है दरसल महबद की नहीं जाती कराई भी नहीं जाती महबद तो बस खुद बखुद हो जाती है मैं अपनी भूल की तुम दोनों से माफी मांगता हूं बच्चों मेरी वज़ा से तुम दोनों को बहुत तकलीफ उठानी पड़ी अब एक आखरी ऐसान और कर दो मुझ पर तुम दोनों अपने घर चले जाओ मेरी शुब कमने तुम दोनों के साथ है अग्वान तुम दोनों को खुश रखे झाठबो झाठब झाठब लब पे दिल की बात है आई मैं कैसे हावाश रहूं धड़कन कहती है जो मुझसे कैसे तुझसे वो बात कहूं साथ चोड़ू ना तेरा चाहे दुनिया हो कपा मेरा पैसला क्या है तेरा पैसला और अपा वादा तोड़ू ना सनम चाहे कोई हो सितम वादा तोड़ू ना सनम चाहे कोई हो सितम ये है मेरा पैसला क्या है तेरा पैसला और अपा साथ चोड़ू ना तेरा चाहे दुनिया हो कपा ना रुब हो कपा मैं तो जीऊंगी तेरे इंतिजार में आसो पियूंगी हर घड़ी में प्यार में तेरी वफा पे मुझे एतवार है दिल क्या है तुझ पे मेरी जानिसार है ओना था एक दिन दिल को दिवाना पिसमत में तो था ये प्यार आना ओ दिल तो मैंने साथिया नाम तेरे लिख दिया दिल को मैंने साथिया नाम तेरे लिख दिया ये है मेरा पैसिला क्या है तेरा पैसिला हो रपा साथ छोड़ू ना तेरा जाहे दुनिया हो खपा झालो पूड़ू नाम तेरे लिख दिल दोड़ू अ खपशलगं हामोश धर्ती फलक बेज़ुआन है अपनी महाबत का ये इम्तिहान है रिष्टे दिलों के कोई दोड़ ना सके दूपा की धारा कोई मूड़ ना सके हम तो लिखेंगे अपना फसाना जो जी में आये कर ले जमाना तेरी बाहों में रहूँ दर्त तेरा में सहूँ ये है मेरा पैसला क्या है तेरा पैसला ओ रबाब वादा तोड़ू ना सनम चाहे कोई हो सितम साथ छोड़ू ना तेरा चाहे दुनिया हो कफा ये है ये है मेरा पैसला क्या है तेरा पैसला ओ रबाब ओ, तो ये बात है, ये बात तुम दोनों ने कुछ दिन पहले बताई हो दी तो शायद मैं कुछ इसे नाचने लगता, लेकिन अब मैं हालात समझ चुका हूँ, और तुम दोनों भी हालात समझने की कोशिश करो, अगर तुम लोगों ने घरवालों के मर्जी के खिलाब शादी की तो लाला और सूरे सिंग में दोस्ती नहीं बलकि दुश्मनी और बढ़ जाएगी, और उनके दुश्मनी का नतीज़ा क्या होगा, ये तुम दोनों अच्छी तरह जानते हो, अगर तुम दोनों शादी करना जाते हो, तुम बगावत करके नहीं, सबकी खुशी से खरो, अपने माबाप को समझाओ, अरे नहीं, वो कभी नहीं समझ सकते, वो ऐसे दुश्मन है, जो कभी दोस्त नहीं हो सकते, मगर दुश्मनी से पहले वो दोस्त है, अगर तुम दोनों का प्यास सच्छा है, तो जी मैं यहां से नहीं जाऊंगी अंकल टेक्स बेजो एक वाध को हम लोग की जाऊंगी तुम, वापस, यहाँ जीना यहाँ, मरना यहाँ गारी बिनाज जाना तहाँ वेकिन हुआ क्याँ प्यार हुआ, इतरार हुआ है गारी अमारी चलती नहीं अरे गारी नहीं चलती तो पैदल जाओ, पैदल पैदल? बरसात में दिना दिन बरसात में हमसे मिले तुम सोजन ताक दिना दिन मैं गड़ी ग इने जाम करता हुँ झाल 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 क्या है कि यहां इधर आओ अब तो एक ही तरीका रहे गया है कर्णक कर्णक कर दो कर दो तुझसे पूछू एक सवार बोल जरा क्या है तेरा हाल क्या मेरी दरह तो भी तरपता है क्या मेरी दरह तो भी तरपता है अब है नींद किसे अब है चैन कहा खोश उड़ाए तेरा शवाब मेरे सवाल का दे तु जवाब क्या तेरा दिल भी ऐसे धड़कता है क्या तेरा दिल भी ऐसे धड़कता है अब है नींद किसे अब है चैन कहाँ अब है नींद किसे अब है चैन कहाँ इंदिया चूरा के गई निंदिया दिवानी जिया ले गए कावारे कंदिल ना दोली में बिठा के तुझे चुनरी तोड़ा के मैं तो ले आउंगा मेरे अंगना प्यार का पूल जिल में महचता है अब है नींद किसे अब है चैन कहाँ तुझे से पूछू में सवाल गोल जरा क्या है तिरहा क्या मेरी तरह चो भी तरबता है अब है नींद किसे अब है चैन कहाँ अब है नींद किसे अब है चैन कहा मैं आब है दोड़ा का पुण आज सदी निवाद आजन है ना अव송डार शरत उतनौड़ reden सारी सारे देना तिरे भात सताय बरसाथ सताय सजना सारी सरे न तेरी बात सताए बरसात सताए सजना काटे न कटे ये देना अब तेरे बिल मुला आत सताए सजना पासो के भी तू दूर रहता है पास हो के भी तू दूद रहता है अब है नींद किसे, अब है चैन कहा तुझसे पूछू एक सवाल, बोल जरा क्या है तेरा हाल क्या मेरी तरहता भी तरहता है क्या मेरी तरहता भी तरहता है अब है नींद किसे, अब है चैन कहा भूश उड़ाए तेरा शवा, मेरे सवाल का दे तु जवा क्या तेरा दिल भी ऐसे धड़कता है क्या तेरा दिल भी ऐसे धड़कता है अब है नींद किसे, अब है चैन कहा अब है नींद किसे, अब है चैन कहा अब है नींद किसे, अब है चैन कहा नहीं, हर्केज नहीं मैं तुझे गोली मार सकता हूँ इस घर से तेरी आर्शी जाते वह देख सकता हूँ मगर तेरी डोली उस कमीनी के घर जाते वह कभी नहीं देख सकता दुश्मन आपका है, लडाई आपकी है, नफरत आप उससे करते हैं मगर मैं तो अपनी महबत, अपनी खुशी, अपनी जिन्दगी की बात कर रहा हूँ आप क्यूं चाहते हैं कि मैं आपके लिए अपने आपको कुर्बान कर दूँ अपने हाथों अपनी महबत को दफना दू मैं आपका बेटा हूँ, आपके घर में पैदा हुआ हूँ अगर आपके नाम के साथ मेरा नाम जुड़ा हुआ है तो इसमें मेरा क्या कसूर है इसलिए कि वो जलील है, कमीना है, नमक खराम है वो इतना जहरिला है, के साम से दोस्ति की जा सकती है मगर सुर्ण सिंह से हाथ कभी नहीं मिला जा सकता हमें तेरे प्यार के सिकस्त नहीं चाहिए लेकिन हम अपनी नजलों में गिरना भी नहीं चाहते है हम तुझे बहुत प्यार करते हैं तुझे बहुत चाहते हैं तेरे लिए कुछ भी कर सकते हैं जो चाहे जो मांगे वो दे सकते हैं लेकिन हम हम लाला के सामने छुक कर अपना दामन फैला कर उसकी बेटी का हाथ नहीं मांग सकते हैं मैं मान नहीं सकती कि जो आदमी अपनी दुश्मन की बेटी को इजद से उसके घर पहुचाए और अपने बेटे को सजा दे वो जलील कमीना और नमक हराम हो सकता है ये कैसे हो सकता है पापा जवाब दीजे बद्टमीज लड़की तू जानना चाती है कि सूरे सिंग की असलियत क्या है तो सुन उसने मुझसे दोस्ती की तेरी माँ को अपनी बेहन अपनी भावी कहा और फिर उसी को अपने जाल में फशा लिया तेरी माँ को तेरी जलील माँ और उसका मिने का संबन था सुरे तुने उन दोनों का संबन था इसलिए मैं जिन्दगी वरूसे माफ नहीं कर सकता इसलिए मैं तुझे जहर दे सकता हूँ लेकिन तेरी शावी उससाब की अउलाद के साथ नहीं कर सकता अब तु समझी कि वो मेरा दुश्मन क्यों है वो कमीना में का दुश्मन जू है लेकिन इतनी बड़ी खलत फहिमी एक दम से तो नहीं होती इसका कोई तो कारण जरूर होगा कारण का पता नहीं हम उस वक्त पूना में थे सर्ता भावी का फोन आया वो बहुत घबराई हुई थी और उन्होंने हमें खंडाला वाले बंगले पे बुलाया भावी एक करोड उपईया हमरी प्रिया के जान से जादा नहीं है लेकिन हमरा दिल कहता है भाई साहब उसने कहा है कि अगर मैंने जरा भी होटिल आए तो वो प्रिया को अरे भावी किसी ना परिशा जरूर मजाक किया है ऐसा मजाद कौन कर सकता है अरे मजाक ही होगा भावी मजाक ही होगा वरना बंबई सहर में अभी तक कोई ऐसा जिगर वाला माई का लाल पाइदा नहीं हुआ जो हमरे लाला की बिटिया का सपने में भी बाल बाका कर सके लेकिन उसने कहा है क्यों प्या को भाव जी हम आपकी सवगंद खागर कहते है कि जिसने ऐसी बस सगुनी वारी नीच और जलील हरकत की है हम उसके जुबान तो क्या उसके बदन के टुकड़े टुकड़े करके आपके कदमों में डाल देंगे आप दोनों दोस्तों को तो बस खूल खराबी की भाशा की सिवा और कुछ आता ही नहीं है भाशा कुछ कीजिए मुझे तु सर्फ अपनी बीटी सही सलामत वापस चाहिए ए भाजी हिम्मत रखिए आपकी बीटीया सही सलामत मिलेगी आपको अगर प्रिया को कुछ हो गया तो मैं उन्हें क्या जवाब दूँगी क्या जवाब दूँगी भावी आपकी प्रिया को कुछ नहीं होगा और हम जब भोस में आये तो हमें ये बताया गया कि हमने सर्फा भावी की इजट पर हाट डाला इसलिए सर्फा भावी ने हमें गोली मारकर खुद भी आत्मात्या कर ले हमने बेटे लाला से मिलकर सफाई देने की बहुत कोसिस की मगर तब तक लाला हमरे खुबन का प्यासा हो चुका था वो हमरी सूरत देखने आवाज सुनने के लिए तयार नहीं था मा मैं जानती हूं ये सब जूट है तुम ऐसे नहीं हो सकती तुम ऐसे नहीं हो सकती बीबी जी साब बुला रहे हैं पापा आपने मुझे बुलाया ना जाने मैंने तुम्हें क्या कुछ कह डाला आइम सॉरी लेकिन लेकिन तुमने भी मेरे साथ अच्छा नहीं किया तुमने मेरे सारे पुराने जखमों को छील डाला प्रिया बेटा तु उसके पास मत जाना मुझे छोड़कर मत जाना मिटा मुझे छोड़कर मत जाना ठीक है बापा मैं वही करूँगी जो आप कहेंगे मगर आपको मेरा कहा माना पड़ेगा आप मुझे बॉबी से शारी करने पर मजबूर नहीं करेंगे ठीक है बेटा मैं तुमे मजबूर नहीं करूँगा जयसा तुम चाहोगी वेसे होगा Ria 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 Raur तुम यह क्यों है Raur लोगों को लड़ना है तो लड़ने दो हम अपनी जिंदगी क्यों बरबाद करें जब तुम जानते हो सब कुछ खातम हो चुका है तुम जानते हुए भी कि मेरा कोई कसूर नहीं लेकिन आज पहली बार मैंने पापा की आँखों में आसी देखे और अगर मैं उनको अकेला छोड़कर चलीगी तो वो तूट जाएंगे Raur जीते जी मर जाएंगे तो क्या मैं चीज़कूंगा तुमारे बेना पहली नहीं जी भाँगे तुमारे पे गैर Raur Ria जो नहीं चाहते वीपी कबूल करें अब तुम जाओ Raur लेकिन मैं तुमसे एक बात कहते हूँ अगर मैं तुमारे नहीं बनी तो किसी की नहीं बनाँगी जा Raur, प्लीज जा ठीक है Rauraur, मैं यहां से तुम्हें अपने साथ ले जाने के लिए था लेकिन अब इस भरो से के साथ या रहा हूँ कि तुम हमेशा मेरी रहोगी सिर्फ मेरी वादा करो, Pria I promise, Raur Pria, I love you, Pria I love you, Pria Raur I love you too Pria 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 तुम यहां बेटी हो अच्छा किया तुमने अरे बहुत ही अच्छा किया जो बॉबी के साथ शादी करने से इंकार कर दिया तुमने मुझे बुरा नहीं लगा बिलकुल बुरा नहीं लगा अरे बॉबी मेरा बेटा हुआ तो क्या हुआ है तो वो निकमा बदमाश चरस पीता है शराब पीता है जुआ खिलता है और ना जाने क्या क्या करता है वो मैंने तो बस यह सोचा था बेटी कि तुझसे शादी हो जाएगी तो तु सुदार देगी उसे आपको कुछ और कहना है हाँ बेटी जब तुम चली गही थी ना तो मैंने मानता मानी थी कि अगर मेरी प्रिया खहरियत से लौट आई तो उसे लेकर देवी मा के दर्शन को आऊंगा बस आज मेरी मानता फूरी हो जाएगी मामा जी यह आप मुझे का ले आए अरे देवी मा के मंदर लाया हूँ आव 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 लेकिन यह सब आरे यह सब मेरी तरह देवी मा के भक्त हैं उनकी हिवादत के लिए मैंने यह सब अंग्रक्षक छोड़ रखे हैं आव आव यही है वो देवी जिसे तुम मा का होगी मा? हाँ भावी देखो किसे लेकर आया हूँ आज मा पिया मा पिया पिटी मा पिटी मा पिटी मा पिटी मा हाँ भावी से वादा किया था ना कि एक दिन बेटी से मिलवाऊंगा तुम मिलवा दिया मा कितनी बड़ी हो गई मैं अब कुछ-कुछ समझने लगी हूँ लेकिन मुझे लेकिन पूरी कहानी तो सिर्फ मही जानता हूँ प्रिया बेटी बहुत पुरानी बात है जब लोग सूरज और लाला की दोस्ती की कस्में खाया करते थे मुझे अंदाजा हुआ कि ये दोस्ती नहीं मेरी तरक्की पर लगा हुआ ताला है और इस ताले को खोलने के लिए मैंने एक प्लैन बनाया और उस प्लैन के मताविक एक दिन मेरी बहन नेशा तुमें लेकर घर से निकली और मैने तुम्हारी मा को लाला के ओफिस से फोन किया ऐलो हलो कौन है आप मैं कौन हूँ, इस से आपको क्या फरक पड़ेगा इस वक्त तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपकी बेटी प्रिया, घर पर नहीं है क्या, प्रिया घर पर नहीं है प्रिया घर पर होती तो मिलती न पिर ठीक दो मिनिट बाद मैंने दुबरा फोन किया कौन है आप और क्या चादे है सिर्फ एक करोड रुपया जल्दी से लेकर खंडारा पहुन जाओ जबान बंद रखना उसके बाद मैं लाला की सेक्रेटरी की पास किया अंजली एक पागल औरत मुझे बार बार फोन करके परिशान कर रही है कहती है कि मैं भाई साब की पत्नी बोल रही हूँ उसका कोई फोन तो नहीं आना नहीं तो ठीक है अगर उसका फोन आया ना तो कह देना कि भाई साब आफिस में ही नहीं है जी लेकिन भाई जी ऐसी कौन सी आफ अतान पड़ी है मैंने कहा ना भाई साब मैं आपको फोन पर नहीं पता सकती मैं अभी बंबे से निकल रही हूँ आप मुझे खंडाला वाले बंगली पर मिलिए ठीस प्लान बिलकुल सही जा रहा था फिर मैंने जाकर लाला को आपके और सूरज सिंग के नाजाइज रिष्टे के बारे में सारी पट्टी पड़ा दी क्या बकर है उत्म अब मैं आपको कैसे बताओ आपको मुझ पर भरोसा नहीं है तो तब तक निशा प्रिया को घर वापस लेकर आ गए हलो सारीता को फोन दो जी वो घर में नहीं है तुम कुन बोल रही हो मैं मैं निशा बोल रही हूं तुम्हरे पापा का फोन है ये प्लिया बात करेगी आपसे हलो पापा हलो बिटा ममी कहा है पता नहीं बाइस आप अब आप सूरज के यहां फोन करेंगे तो पता चलेगा कि वो भी घर पे नहीं है और फिर जब लाला ने पूना फूंग किया तो पता चला कि सूरज सिंग तो सरीता भावी का फोन आते ही फोरण खंडाला वाले बंगले पर चले गए नीच मा खमी नहीं मा भगवान तुझे कभी माफ ने करेगा अब इन बातों से क्या पाइदा भावी जो बोना था वो तो बोच चुका अब तो फसर काटने का टाइम आया है हाई हाद बेटी आगे सुनाओ या सुनाओ मैं जानना चाहती हूं इंसान की नीच्टा की गहराई क्या है हाँ गहराई जरूर ना पो बेटी क्योंके इस गहराई में तुमें ही गिरना है हाँ हाँ तो कहानी आगे इस तरह बड़ी कि मैं लाला को खंडाला वाले बंगले पर ले गया और उसे दिखा दिया किस तरह उसकी बीवी उसके दोस्त सूरक सिंग से छुप छुप के मिलने जया किरे कर दिए पेलसा मेरा दोस्त और मेरी बीवी यह आप क्या कह रहे हैं? मैंने सब कुछ अपनी आखों से देखा है तुमने मेरे प्यार का अपमान किया है आपको कोई गलत फहमी हो रही है आपको शायद नहीं मालू कि हमारी प्या को किसी ने अग्वा कर लिया है और काहा है कि एक करोर रुपया लेकर अगर मैं खंडाला नहीं पहुची तो उसी वक्त मैंने आपको ऑफिस में फोन किया था मगर आप ऑफिस में नहीं थे जूट बिल्कुल जूट नहीं तुमने मुझे कोई फोन नहीं किया तुमने फोन किया तो कमला भावी को उनसे सुरज का पता लिया दैवर को घर चुड़ा और अकेली चली आई यहां अपने यार के साथ गुल्चे जोड़ा ने यह आपको क्या हो गया है मैं अपने पिया की कसम खानी हूँ आप समझने की कोशिश क्यों करते इस वख्या की जाडख है में इस वक्त पिया घर पर है यहया यह आने से अब तुम पूछोगी के तुम्हारी मा को जिन्दा रखने की क्या जरूरत थी जवाब ये है बहू के मेरा मतलब है प्रिया बेटी के अच्छा जुवारी जो होता है ना वो हमेशा तुरुप का एक पत्ता छुपा कर रखता है देखो काम आ गई ना हाई थू ये थूक मैं अपनी बहू की सलामी समझ कर कबोल करता हूँ ये बहू-बहू केसे कह रहा है तहीं तो मेरे बच्छी की शादी अपने बेवकूप बेटी के साथ करने का सपना तो नहीं देख रहा है सब कुछ तो तैय हो चुका है भावी इसलिए तो तुम्हारा अश्रवान दिलाने लाया हूँ नहीं ऐसा कभी नहीं हो सकता बेटी ऐसा कभी नहीं होने देना कभी नहीं सोच लो प्रिया तुम्हारी डोली अगर मेरे घर में नहीं आई तो तुम्हारी मा की अर्थी जरूर इस गर से बाट जाएगी मैं अपनी बच्ची की जिन्दी की बरबाद नहीं होने दूंगी कभी मा खीज़ राइस की चैन नहीं छोड़दे नहीं मा को छोड़ दो, ममाजी छोड़ दो, ममाजी छोड़ दिदे मांतो, मैं मावे से शादी कर देख देकर दहार हूं, मापजी wright सबस्क्राइब मेर शादी पर टांग उडाने आगया अरे इसकी तो मैं टांग ही तोड़ के रख दूगा तुम लोग देख के रहे हो उठाओ इस हरामी के पिल्रे को और फेख दो इसे गेट के बार ठेरो ये मेरा मुझरिम है इसे सजा मैं दूगी अब बोल अब तो प्रिया भी तुझे सजा देने आ रही है मकारी और धोके बाजी तो तुमारे खून में है खान दान में है राहुल सेंग जैसा बाप वैसा बेदा चिलाओ मत मैं तुमें अच्छी तरह जान चुकी हूँ तुम जूटे हो तुमारा प्यार जूटा है एक शर्ट की वज़े से तुमने मेरे साथ इतना बड़ा नाटक खेला तुम मैंने भी प्यार का नाटक करके उससे भी बड़ा मज़ाग किया अब हिसाब बराबर नाव गया तकलीफ मत करो प्रिया प्यार में हिसाब तु कोड अगर अब भी फमज नाया हो तो रास्ते में किसी जोसी से पूछ लेना अपनी फटी हुई किसमत का हाथ वो भी एक आएगा कि प्रिया तेरी किस्त में नहीं है और इसके बाद अगर तुने इस घर में कदम बेर खो यह यह अगर अगर तुम्हारी नहीं हो सकी तो किसी और की नहीं बनूगी लेकिन आज सब के सामने उसने मुझे जलील करके अपने घर से बाहर निकाल दिया राहुल परसो और आप में 30 घंटे बीचुके हैं इतने ताम में कुछ भी हो समता है लेकिन ऐसा क्या हो गया क्या चागल को इतनी बदल गई मुझसे नफरत करने लगई बाबी से शादी करने को तयार हो गई यह नामना है ऐसा नहीं हो सकता राहुल मा जिन्दा है शालिनी जी प्रिया की मा जुन्दा है अब जल्दी से केडी को लेकर मेरे घर पर पहुँचिये मैं बाबुजी को जागर खबर देता हूँ इस शादी को किसी भी हालत में रोपना होगा आव बिल्दी आव बिल्दी लाला तू हमको देखके हैरान तो जरूर हो रहा होगा लाला कि हम तुम्रे आप बिन बुलाएं महमान कई से आ गए इसमें हैरानी की क्या बात है अक्सर शादी ब्या में आवारा कुतने खुसी आते तू अंधा हो गया है लाला अंधा इन लोगोंने तुरे आसपास ऐसी दीवार खड़ी कर दी है कि तुझे कुछ दिखाई नहीं देता अरे कभी सोचा है कि जो लड़की आज ते सुरंदर के बेटे से नफरत करती थी अचानक उसके साथ साधी करने को काहे राजी हो गई यह जरूर किसी दवाब मजबूरी जबर्दस्ति में आकर इसब कर रहे हैं मेरी बेटी पर ऐसी जबर्दस्ति कौन कर सकता है क्या मजबूरी हो सकती है उसकी जो मुझे अपने बाप को नहीं बता सकती वो मजबूरी इसकी मा है तुम्रे बीवी हामरी सरिता भावी बस उस औरत को मरे सालों बिद गए है पुराने जखम कुरेदने की कोशिश मत कर नहीं लाला नहीं सरिता भावी आज भी जिन्दा है और इस कमीने सुरंदर की कैद में है ये छूट बोरा है भाई साथ आपकी जान की कसम अरे वो कुल्टा तो कब की मर गई चल गई राक हो गई है खबरदार जो हमरी गंगा समान पवितर भावी के बारे में एक भी आप सब्द कहा तो तुमरी जबान केच लेंगे भाई साथ तुम चलती से फोन करो से फोन कमीना ये नहीं कमीना तु है एक बार तुने मेरा घर बरबाद किया था आज फिर तुम मेरा घर बरबाद करने आया हमने तुमरा घर बरबाद नहीं किया लाला बलकि इस कमीने ने किया हमरे तुमरे बीच में गलत फामी की दिवार भी इसी ने खड़ी की और देवी जैसी सर्टा भावी के ऊपर कलंग का दाग इसी कमीने ने लगाया जूट है ये सब भाई साव ये सराजा जूट जूट पूर रहा है अगर हमरी बात का यकीन नहीं आ रहा हो लाला तो पूछले अपनी बीटिया प्रिया से प्रिया को क्या बता कि क्या सच है और क्या जूट है काहे कि प्रिया सर्टा भावी से मिल चुकी है लाला लाला, तुझे आज भी हमरी बात का यकिन नहीं है, लेकिन एक बार अपनी बिटिया की खुसी के खातिर, पूरी बात, सची बात, सुन दो ले हाँ, अभी इसी वक्त, धर के साथ साथ उसे भी जला दो जी मैरम, जो हुकम नमबर मिल गया? अब मालूम करो कि अद्रेस क्या है हालो, हालो? हालो, पोलीस हैडोकोटर अरे, छोड़ो, कहां ले जाना मुझे? मांद ले, क्यों मांद रहो मुझे? छोड़ो, छोड़ो, छोड़ो नहीं, यह नहीं हो सकता, तो फिर पूछ ले अपनी बिटिया से लाला पूछ ले हलो, हाँ राहूल, हाँ, हाँ केटी बोलो, राहूल एड्रेस मिल गया, हाँ, लिखो जल्दी से, दा इड्रेस इस, येस, ओके आल भी रहे, या प्रिया, क्या ये सच है के, तेरी माँ जिन्दा है, बता प्रिया, क्या तो अपनी माँ से मिल चुकी है, बता वेटी, डर मत, कुछ नहीं होगा, अपने बाप को सब कुछ बता दे बिटा, नहीं, मैं कुछ नहीं चानती, मैं किसी से नहीं मिली, ये सब जूट है बापा, सब जूट है, ये तु कहा बोल रही है प्रिया, आईसा मत बोल, प्रिया आईसा, ले जाओ इस कमीने को, और इतना मारो, कि जितने जख़म इसने मेरी इज़त और दिल पर लगाए हैं, उससे ज्यादा इसके बदन पर दिखाई देने लगे, ले जाओ इसे, प्रिया, जोन मा की जान बचाने करे तुम असलियत चुपा रही हो, तुमको ओही मा का वास्ता, साच बोल दे परिया, तुमनी मागो कुछ नहीं होगा, तुमनी मागो कुछ नहीं होगा, पंडित जी, शुर्गी जी शादी, जी झादु यहीं होगा, किसर्ग जोगी जढ़ नुफच की जी जी खनो की बातो मुफट होगा जी तुमनीज़ की जी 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 बातो नी कुछ थादू यााा! यााा! जैएएएए, कि लिख हुआँ! लोएएएए flavagon polis लिख हुआग कर दिलिए! क्योंक चर वझा वञा मjanglar क्योंक बंगल कर द सन अगनी देवाई नमुच्वाई ओम इंगरोदेवाई नमुच्वाई ओम कीष्वाई नमुच्वाई उच्ट आपाई जापाई ऊजेख कर दो हुब पार वाँ वाम को तो मुतूला जो हमाना कर दो सबस्के युडर्ण खर्ण तो कर दो कर दो कर दो लग्लिदोना लग्लिदुना लग्लिदुना कर दो ऑुड़ाँ झार यार्ट एकार दो जार्ट ऑड़ाँ Ah भाद्ट युड़ाँ कि प्र कि अब्र हो टो कि अई हो गुड़ाँ माजी आप, आप फिकर मत कीजिएगा लेकिन, लेकिन तुम रिटी मैं, माजी माजी, एक मिट अमसरो मंगल आंगले, श्वेश्वाद सादिके श्रन्य सरमबति गवरी नारणी नमोस्ते आये माची बभी पेटे जीते रहो पेटे, जीते रहो पेट्जदजबंज माचीध पीआ, ऍेटे! पीआ, पीआ Ma! Ma! टीया, टीया, बीबज़ जीबज़ Ma! सरिता, सरिता, तुम, तुम सिंदा हूँ? हाँ, आजगर, आजगर, रहूल नहोता तो शायब अरे रहूल नहीं होता, तो भावी अपनी बेटी की खुशी में शरीक होने कैसे आती अच्छा हुआ भावी तुम आ गई अब अपनी बेटी और जवाई को आशिरवात दो जवाई? इसका मतलब प्रिया की? नहीं मैं नहीं मानती इस शादी को, मैं नहीं मानती जबर्दसी करावे फेरों को अगर मेरा हुए की नहीं हो सकी, तो मैं किसी की नहीं बनूगी यह क्या कर रही हो प्रिया? छोड़ो, भागो हो यह क्या प्रिया अभी जी नहीं, ऐसा मत करूँ मैं थुमारे बगयर नहीं जी सकती मैं थुमारे बगयर सुरिंदर जीच तो चाहता है कि तेरे तुकड़े तुकड़े करके चिलकवों को खळा दू लेकिन मजबूर हूँ, बेटी का बाप हो ना? बोल, कितनी दौलत चाहिए तुझे, मेरी बच्ची को इस जुटे बंदन से आजाद करने के लिए आजाद? आरे भाई साब, आपकी बेटी मेरे घर में बिलकुल आजाद रहीगी कोई बंदिश नहीं होगी उसका आपकी अमानत, मेरी जमानत चल बेटे, ले चल अपनी पत्मी को चलो प्रिया जब प्रिया इस चाहदी को मानने को तयार नहीं है तो तुझे पत्मी कैसे हो सकती है हाथ मत लगा खबरदार, खबरदार जो किसी ने प्रिया को छूने के भी गुशिश की दो नहीं राहूल नहीं सदियों से बनाये हुए रस्म और रिवाज को इससे नहीं तोड़ा जा सकता छोड़ दो प्रिया को अब वो हमरे लिए पढ़ाई हो चुकी है मेलकुल 10% डाड अब है तो मेरा मुग या देख रहा है अपनी ही शादी के मंडब से अपनी बीवी को नहीं उठा सकता जा खबरदार जो एक कदम भी आगया है तो मैं प्रिया को नहीं छोड़ूँगा उच से मेरी प्रिया को कोई नहीं चीन सकता राहूल बेटे समझने की कोशिश करूँ या धर्म होगा नहीं माजी नहीं नहीं मानता वह ऐसे धर्म को जो प्यार करने वाले दो दिलों को जुदा करते तुम्रे खुसी के लिए धर्म के नियम नहीं बदले जा सकते राहूल हमने कहा ने छोड़ दो प्रिया का हाथ अब इसकी साधी हो चुकी है प्रिया छोड़ दो बेटा बाबुजी की बात माल लो छोड़ दो आओ नहीं प्रिया माबा के इज़का ख्याल करो इसका हाथ छोड़ दो नहीं प्रिया प्रिया ली अरे गलत तोटली गलत क्या मतलब मतलम है ईसandee और हम अरे बिना पंडित की मिशाधी की इह टीरी आखी यह बटन यह वंधिनी द bättreत इसी ने तो बंतर पड़े हैं ये पंडित भी है As a matter of fact, he is sub-inspector Kamlesh Pandit आपूचे तो फिर असली पंडित असली पंडित ये है क्योंकि हमारी बात समझ गए है कि जोर जबरदस्ति की शादी नहीं हो सकती Exactly Too good करें करें तो आपूचे शज से फिकल में तो शरेट! कि अगे कि अप्संखब ए लुड़ने आरे तुम लोग खड़े खड़े मुगा देख रहे हो, डाक्टर को बुलाओ अरे नहीं सुरज नहीं, मामूली से जखा में ठीक हो जाएगा यह तुमने का किया लाला, यह तुमने का किया मैंने तु सिर्फ खुन का करज अदा किया लाले की जान, खुन का करज? हाँ सुरज, तुम्हें नहीं मालूम, खंडाला में गुली तुम पर मैंने ही चलाई थी, मैंने ही बहाया था तुम्हारा खुन अजी साब बराबर हो गया अरे पगलवा दोस्ती में कॉन हिसाब नहीं होता लाला दोस्ती तो बे हिसाब होती है दोस्ती बे हिसाब होती है लाला मैं यहाँ सर है मुबार्खों सर अपना आपरेशन प्याराना काम्याब हो गया कॉनक्राचिलेशन्स केडी इंस्पेक्टर केडी कल से जूटी पर आजाना आज तो आप दूद पीएंगे ना बाबु जी अब तो इसमें से घुलावा जायर निकल गया आरे बाबु आज से हम जरूर दूद पियांगे का लाला हो जाप पहले कि तरह एक घुड तमरा एक घ रवार हमरा बकलोल साब बास बचवास साब बास जमना दीवना कर दो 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 कर झाल झाल